नमस्कार, आप देख रहे हैं sports chat. खबर जुड़ी हुई है Pakistan Cricket से और Pakistan Cricket board के पूर्व अध्यक्ष चेयरमैन RAMIZ RAJA, जिन्हें हाल ही में shehbaz sharif, जो कि पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर हैं और पेट्रन इन चीफ हैं PCB के, उन्होंने सैक किया है उन्हें और उनकी जगह पर najam sethi को अपॉइंट किया गया है। उन्होंने एक निजी टीवी चैनल पर एक बार फिर से एक अपना तीखा और एक्सप्लोजिव बयान दिया है और इस बार दिया है उन्होंने, इस बार ये बात कही है वसीम अकरम और वकार यूनिस की लेजेंडरी तेज गेंदबाजी जोड़ी पर। उन्होंने कहा है कि अगर वो पावर में होते और उनके हाथ में अगर ताकत होती तो वो कभी भी इन दोनों को वापस cricket में आने का कोई भी रास्ता, कोई भी मौका न देते। एक बार जब जस्टिस कयूम की रिपोर्ट में उन पर वो दाग लग गया था मैच फिक्सिंग का, स्पॉट फिक्सिंग का, उसके बाद कभी भी वसीम अकरम और वकार यूनिस को वापस cricket में आना नहीं देना चाहिए था। लेकिन जब वो वहां पर थे तो उनको ये बोला गया कि इनके साथ काम करना है और इसके बावजूद जबकि वो इससे अग्री नहीं करते थे, उन्होंने उसको मानना पड़ा क्योंकि ये एक फैसला था जो उस समय के PCB ने लिया। लेकिन अगर वो पावर में होते तो वो कभी भी इन दोनों को वापस नहीं आने देते। जिस पर भी ये दाग लगा है, जिस पर भी ये सवाल उठा है, जिसने भी खेल को दागदार किया है, उसको कभी भी आ, cricket में वापसी का रास्ता नहीं देना चाहिए। ये RAMIZ RAJA ने कहा है एक निजी टीवी चैनल से। 60 वर्षीय RAMIZ RAJA कहते हैं कि मैं कभी भी ऐसे CRICKETERS को वापस अलाउ नहीं कहूंगा, करूंगा। और ये बात पूरा मुद्दा क्यों उठा है, हाल फिलहाल में मोहम्मद आमिर, जिन पर की स्पॉट फिक्सिंग के एलिगेशंस लगे थे, उन पर 5 साल का बैन लगा था। उन्होंने 2016 में हालांकि वापसी की Pakistan Cricket में। उस समय RAMIZ RAJA के हाथ में पावर नहीं थी, लेकिन जब से RAMIZ RAJA PCB chairman बने, मोहम्मद आमिर को कंसिडर नहीं किया गया। और यही वजह है कि अब जब उन्हें सैक कर दिया गया है तो ये माना जा रहा है कि मोहम्मद आमिर जो हैं वो Pakistan Cricket में वापसी कर सकते हैं। यहां तक कि जो सलमान बट हैं और इसके अलावा जो भी CRICKETERS हैं उनकी भी, उनको भी लेकर जो टॉलरेंस है वो जीरो टॉलरेंस नहीं होगा। लेकिन उन्होंने कहा क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। उन्होंने कहा है आपको, जैसा कि मैंने बताया कि जब ये जस्टिस कयूम की रिपोर्ट आई थी वकार यूनिस और वसीम अकरम पर, उसके बाद से वकार तो दो बार एज अ स्टिंट कर चुके हैं पाकिस्तान के कोच का, वसीम अकरम भी ऐसे में जुड़े रहे हैं। लेकिन RAMIZ RAJA कहते हैं कि I think no one should have had the chance of coming back to Pakistan cricket. किसी के पास ये मौका नहीं होना चाहिए था, एक बार उन पर ये दाग लग गया। If Wasim Akram's name is in there, he was censured for not uh, cooperating, right? It was a borderline case. If I was the decision maker at the time, I would have banned them forever. मैं अगर उस समय डिसीजन मेकर होता तो मैं इन दोनों को, वकार और वसीम को, पूरे जिंदगी के लिए बैन कर देता।
आप उनको सिस्टम में वापस लेकर आए। मैं उस समय पावर में नहीं था, हमें बोला गया कि इनके साथ काम कीजिए, इनके साथ खेलिए, और हमें वो करना पड़ा। आ, हमें नहीं पता था कि इसको कैसे टैकल किया जाए और इस वजह से इतने सारे लोग उसमें इन्वॉल्व थे, आ, तो मुझे नहीं पता कि क्या उस समय मजबूरी थी, दबाव था, लेकिन इन दोनों को वापस लेकर आया आ, गया। और मोहम्मद आमिर का भी अगर सवाल है तो चाहे कोई भी हो जिस पर यह दाग लगा है, अपने देश को बेचने का दाग लगा है, cricket को बेचने का दाग लगा है, तो उन पर मेरी नीति जीरो टॉलरेंस की है। आपको मैं बता दूं कि चाहे मोहम्मद आमिर हो, मोहम्मद आसिफ हो या सलमान बट हो, इन तीनों पर ही 2010 में उनके स्पॉट फिक्सिंग एलिगेशन को लेकर जो है वो उन पर बैन लगा दिया गया था। मोहम्मद आमिर ने हालांकि 2016 में वापसी की, 2017 जो चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल था भारत के खिलाफ, वहां पर उनका अहम रोल था और तीन टॉप ऑर्डर विकेट उन्होंने लिए थे। रमीज कहते हैं कि I am absolutely clear, people say they have had their punishment, move on, but I have experienced such situations. तो मैं कभी भी इनको माफ नहीं करता, चाहे वसीम हो, चाहे वकार हो, चाहे कितना बड़ा क्रिकेटर हो, मैं उन्हें माफ नहीं करूंगा। मेरे हाथ में पावर होती हमेशा हमेशा के लिए cricket से दूर कर देता इन खिलाड़ियों को। आपकी क्या राय है आ, कि क्या यही आ, मापदंड होना चाहिए? आ, आप अपने कमेंट्स हमारे कमेंट सेक्शन में छोड़ सकते हैं और LIKE Share Subscribe करना ना भूलें। आप देख रहे हैं sports chat, मैं हूं shashank singh, नमस्कार।